नमस्कार मैं हूँ शोयब खान आप देख रहे हैं चैनल 9 News शीर्डी में साई बाबा के मंदिर में पिछले दो दिलों से भक्तों की इतनी भीड है कि मंदिर के दर्वासे बंद नहीं किये जा सके हैं मंदिर में आने वाले श्रद्धालूओं का कहना है कि मंदिर की एक दिवार पर साई बाबा का चित्र उभराया है इस्थानी मीडिया में आई ख़बरों के मताविग वुदवार की राद को अफवा फहली की शिरणी मंदिर के कैमपस में इस दौरका माई मंधिर की दिवार पर साई बाबा की एक तस्वीर उभर आई है जिस दिवार पर या तस्वीर बनी है उसे चमतकार की दिवार भी कहा जा रहा है काले रंग की इस दिवार पर एक धुंदली सी छवी अलग से नजर आ रही है इस आकरती पर फूलों की माला डाली गई है जिसके बाद से वहाँ पर श्रद्धालू का ताता लगा हुआ है कुछ श्रद्धालू तो भावुग होकर रोने भी लगे द्वार का माई वही मंदिर है जिसके बारे में ये कहानी प्रचलित है कि साई बाबा ने यहाँ पानी से दीपक जलाये थे बुदुवार के बाद गुरुवार और शुकुरुवार को भी मंदिर में बड़ी तादाद में श्रद्धालू जमा रहे जिससे मंदिर का दर्वाजा बन नहीं हुआ लोग दर्शन करने के साथ साथ तस्वीरे और वीडियो भी बना रहे है वाटसप पर इस खबर के वाइरल होने के बाद यहां भगदल की स्थिती बन गई उरे मंदिर की निगरानी सीसी टीवी कैमरों के जरिये की जा रही है वही एक भगत का कहना है कि 2012 में भी प्रतिमा दिखने की अफवा उली थी या शायद मूर्ति का रिफ्लेक्शन हो सकता है महरास्टरा के पातरी में 1838 में साई बाबा का जन हुआ था लोग उनको भगवान का अवतार मानते हैं 16 साल की उमर में साई बाबा शिरड़ी पहुँचे थे और कई सालों तक तब किया उनके चमतकारों की वज़े से लोग उन्हें संत मानने लगे दुनिया में बाबा के भक्तों की अपार संख्या है इस मंदिर में देश विदेश से तकरीबन 25,000 शर्धालू हर महीने आते हैं आगे की खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ में देखते रहिए चैनल 9 नीज मुंबई